साथियों, जब भी अगर हमने एक्सेल में काम करना है तो जाहिर सा है हमको डाटा एंटर करना पड़ता है। हम उसमें डाटा एंटर करें या कहीं से इंपोर्ट कराएं डाटा, तो उसमें ज़रूरत पड़ती है हमको उसको फिल्टर सॉर्ट कराने की, कि बार बार हमने उसको सॉर्ट कराना पड़ता है। रूटीन में हम काम करते रहते हैं, हमको नया नया डाटा उसमें ऐड करना है और फिर उसको बार बार सॉर्ट कराना है, तो काफ़ी परेशानी बनती है और इस चीज़ में काफ़ी समय भी वेस्ट होता है। क्या ऐसा हो सकता है कि हम जैसे ही नया डाटा एंटर करें तो ऑटोमेटिक सॉर्ट हो जाए, जहाँ पे उसको एडजस्ट होना है, हम असेंडिंग ऑर्डर में करना चाह रहे हैं या डीअसेंडिंग ऑर्डर में करना चाह रहे हैं, किसी भी कॉलम से करना चाह रहे हैं, तो वो डाटा अपने आप शॉर्ट होता चला जाए। जैसे हमने एक नई एंट्री करी वो डाटा शॉर्ट हो जाए, फिर एंट्री करी फिर शॉर्ट हो जाए, फिर एंट्री करी फिर शॉर्ट हो जाए। इस प्रकार से इसके मैं यहाँ पे आपको 3 एग्जाम्पल बताऊंगा, आपको जो अच्छा लगे जो आसान लगे वो कर सकते हैं। हम सिंपल फॉर्मूले से भी करेंगे और VBA code से भी करेंगे। तो इस वीडियो में अंत तक बने रहिएगा। नमस्कार साथियों, मेरा नाम है मनोज कुमार और आप देख रहे हैं computer gyan guruji चैनल। चलिए सीख लेते हैं। देखिए, हमारे जो नंबर्स हैं, जो मैंने मार्क्स ले रखे हैं, ये असेंडिंग ऑर्डर में यहाँ पे आपको नज़र आ रहे हैं। क्या मैंने असेंडिंग ऑर्डर में एंट्री करी थी? नहीं करी थी, मैंने रैंडमली एंट्री करी थी। यहाँ पे मैं 7 नंबर एंट्री डालता हूँ, टैब यूज़ करूँगा, कोई भी नाम डाल देता हूँ मैंने डाला रमेश और इसके नंबर मैं डालता हूँ 280 नंबर। एंटर प्रेस करूँगा तो देखिए 280 अपनी पोजीशन पे पहुँच गया है ना, 3 नंबर पे चला गया रमेश, जबकि मैंने 7 नंबर पे डाला था। राम आ गया 7 नंबर पे। अब मैं डालता हूँ 8 नंबर एंट्री, मैं यहाँ पे डालता हूँ किशन, किशन के नंबर मैं करता हूँ 420, एंटर प्रेस करूँगा तो किशन कहाँ पहुँच गया, 420 वाली पोजीशन पे चला गया। तो जैसे हम डाटा एंट्री करते जाते हैं डाटा ऑटोमेटिक शॉर्ट होता चला जाए। ये सब हम सीखेंगे इस वीडियो में, बिल्कुल स्टार्टिंग से मैं आपको बताता हूँ। देखिए, हमारे पास ये टेबल है जहाँ पे हम डाटा एंट्री करना चाह रहे हैं, ठीक है। तो पहला तो तरीका आता है कि आप कहीं रफ किसी दूसरी वर्कबुक में काम कर रहे हैं या दूसरी शीट पे काम कर रहे हैं और आपका डाटा ऑटोमेटिक शॉर्ट होके पहले वाली शीट पे आ जाए या फिर मेन फाइल के अंदर आ जाए, या इसी शीट के अंदर आप यहाँ पे डाटा एंट्री करते जाएं और वो शॉर्ट होके यहाँ पे आता रहे। और दूसरा तरीका है कि आप एक ही फाइल में यहीं पे एक नई एंट्री करें और वो ऑटोमेटिक शॉर्ट हो जाए, फिर एंट्री करें फिर शॉर्ट हो जाए। दोनों तरीके बताता हूँ, जो तरीका आपको अच्छा लगे, जिस तरह का आपका काम हो वो यूज़ कर सकते हैं, दोनों बेस्ट है। तो हमने शॉर्ट करना है, किस प्रकार से शॉर्ट करना है, नेम वाइज शॉर्ट करना है या मार्क वाइज शॉर्ट करना है। और मार्क वाइज भी अगर हमने शॉर्ट करना है तो असेंडिंग ऑर्डर या डीअसेंडिंग ऑर्डर, तो दोनों तरीके से मैं आपको बताता हूँ। सबसे पहले तो हम यूज़ करते हैं वी लुकअप का formula. देखिए, वी लुकअप का formula हमने बहुत सारे वी लुकअप के लगभग हमने बताए हुए हैं, हमने बहुत सारे वीडियो डाले हैं वी लुकअप के, आप ऊपर आई बटन पे जाके वो वीडियो देख सकते हैं। और ये भी हम वी लुकअप के ज़रिए ही करेंगे। किस प्रकार करेंगे, हम यहाँ पे शॉर्ट करना चाहते हैं डाटा को, तो हम यूज़ करेंगे इक्वल टू VLOOKUP bracket start, ये formula से, दूसरा हमारा VBA से आएगा। formula के अंदर सबसे पहले पूछता है लुकअप वैल्यू। लुकअप हम क्या दें, तो यहाँ पे हमने कोई लुकअप सेल या कोई रेंज नहीं डालनी है, हमने यहाँ पे लुकअप देना है कि यहाँ पे जो सबसे लार्ज आए, अगर हमने डीअसेंडिंग लेना है तो सबसे लार्ज, और असेंडिंग ऑर्डर करना है तो सबसे स्मॉल नंबर पहले आ जाए। तो स्मॉल और लार्ज के भी मैंने आपको समझा रखे हैं, आप हमारे रेगुलर यूजर हैं। मैंने MS Excel for beginners की पूरी सीरीज़ डाली हुई है और सीरीज़ अभी चल रही है। तो हम डीअसेंडिंग करना चाहते हैं तो लार्ज formula यूज़ करेंगे, और असेंडिंग ऑर्डर करना चाहते हैं तो स्मॉल formula यूज़ करेंगे। और लार्ज formula हम लुकअप में जैसे ही लगाएंगे तो सबसे पहले पूछता है अरे, तो अरे के अंदर हमने ये ले लेना, ये डाटा एंट्री हमारी लास्ट तक जा सकती है, तो हम पूरा इस सेल पे क्लिक कर देंगे तो पूरा कॉलम आ जाएगा हमारा अरे के अंदर। कोमा लगाएंगे। अब के का मतलब होता है कि पोजीशन, हमने लार्ज कौन सा लेना है, हमने लार्ज पहला लार्ज उठाना है, दूसरे नंबर का लार्ज उठाना है, तीसरे नंबर का लार्ज उठाना है। तो हमको सबसे पहले तो सबसे पहला लार्ज चाहिए, तो हम यहाँ से डाल देंगे, ये नंबर यहाँ से उठाता रहेगा। क्लियर, ब्रैकेट क्लोज, कोमा। अब पूछ रहा है टेबल अरे, आप पता है वीलुकअप में टेबल अरे करते हैं, हमारे पास ज़्यादा बड़ी टेबल तो है नहीं, हमने सिर्फ अब जो टेबल लेनी है वो यही मार्क्स ही लेने, तो यही टेबल हो जाएगी, हम इसी को पूरा सेलेक्ट कर देंगे। कोमा यूज़ करेंगे। कॉलम इंडेक्स नंबर, जब टेबल हमारी एक ही कॉलम की है तो कॉलम इंडेक्स नंबर भी एक हो जाएगा। कोमा 0 करेंगे हम एग्जैक्ट मैच के लिए, bracket close and press enter. तो पहला लार्ज नंबर क्या है यहाँ पे 420। अब इस फॉर्मूले को नीचे तक देखो ड्रैग करते हैं हम, तो यहाँ पे कुछ हैश साइन आ गया, ये नहीं आना चाहिए, तो हम यहाँ पे यूज़ कर लेते हैं इस फॉर्मूले के अंदर if error का formula, ब्रैकेट स्टार्ट और आखिरी में आएंगे, ये यहाँ पे क्लिक हो गया तो इसको मैं हटाता हूँ, ये सेल आ गया हमारे पास, हमने लास्ट में पहुँचना है। कोमा यूज़ करेंगे, double quote, bracket close and enter press कर लेंगे और अब इस फॉर्मूले को नीचे तक फिल कर देंगे, राइट। अब हमने इस मार्क के हिसाब से नेम उठाना है, रिवर्स वी लुकअप लगाना है। तो रिवर्स वी लुकअप के लिए भी मैंने कई बताया, लेकिन सबसे आसान है इंडेक्स मैच का। हम करेंगे इंडेक्स, इंडेक्स के अंदर क्या चाहिए, अरे हमने इंडेक्स के अंदर ये लेना है, ठीक है, कोमा। अब करेंगे मैच, ब्रैकेट स्टार्ट, किससे मैच कराना है हमने, वो लुकअप वैल्यू वो हमारी यहाँ पे इससे मैच कराना है। ये कौन सा आ गया हमारा H2, इसके नीचे छुप गया तो मैनुअल लिख देंगे H2, comma use करेंगे, लुकअप अरे ये रहा हमारे पास लुकअप अरे, यही है, इसी को ले लेंगे, comma 0, bracket close, match की, ब्रैकेट क्लोज इंडेक्स की। इसमें भी हम स्टार्टिंग में शुरू कर लेते हैं यहाँ पे if error का formula, ताकि वो एरर ना आए, और लास्ट में आके कर देंगे हम comma double quote bracket close if error की एंड एंटर प्रेस करेंगे। आगे नाम, अब इसको भी हम नीचे तक ट्रैक कर लेंगे। अब हम डाटा एंट्री शुरू करते हैं। हम यहाँ पे डालते हैं 4 नंबर, हमने यहाँ पे डाला गोपाल, और गोपाल के नंबर हम डाल देते हैं 456, एंटर प्रेस करेंगे तो आप यहाँ पे देखोगे गोपाल सबसे ऊपर गया क्योंकि सबसे ज़्यादा नंबर है। अगर हम बीच का कोई नंबर डालते हैं, मैं यहाँ पे कहता हूँ 5 नंबर एंट्री नरेश, और नरेश के नंबर डाल देता हूँ मैं 300, एंटर प्रेस करेंगे तो नरेश कहाँ पे आ गया, इस पोजीशन पे आ गया, है ना। तो ये फॉर्मूले से भी आप शॉर्टिंग कर सकते हैं डाटा Auto sort. आप सिर्फ एंट्री करनी है आपने और आपका डाटा उसी पोजीशन पे शॉर्ट होता हुआ चला जाएगा। आप नेम से शॉर्ट करें या मार्क्स से या रोल नंबर से, जो भी आपके पास डाटा है। क्लियर। अब हम चलते हैं, हमको इस टेबल की ज़रूरत नहीं है, इसको मैं कंप्लीट डिलीट कर देता हूँ सारे को, और यहाँ से भी मैं कुछ डाटा रिमूव कर देता हूँ ताकि हम आगे और भी एंट्री करते चले जाएंगे। अब मान लेते हैं हमारे पास ये टेबल है। अब देखिए आगे हम डाटा यूज़ करेंगे तो जब डाटा यहीं पे सॉर्ट होगा तो जाहिर सा है सीरियल नंबर भी अप डाउन जाएंगे ना। अगर हमने हरी ऊपर चला गया डाटा सॉर्टिंग के दौरान तो 3 नंबर सीरियल ऊपर चला जाएगा। तो हम यहाँ भी एक formula यूज़ करते हैं, सीरियल नंबर ऑटोमेटिक जनरेट होते चले जाएं, तब हम यूज़ करेंगे इक्वल टू। लेकिन सबसे पहले और आसान मैं बता दूं कि ये टेबल अपने आप formula अपडेट लेती चली जाए, तो कोई भी जब डाटा हो आप उस टेबल को, अपने डाटा को एक टेबल में क्रिएट कर लें। सेलेक्ट करेंगे अपने कीबोर्ड से कंट्रोल टी प्रेस करेंगे तो हमारे पास ये डाटा आ गया। इसको हमने माई टेबल हैज़ हेडर, इसको सेलेक्ट रखना है, ओके कर देना है, तो ये हमारे पास टेबल क्रिएट हो जाएगी, राइट। इसको हम टेक्स्ट का कलर चेंज कर लेते हैं, टेबल का डिज़ाइन चेंज कर देते हैं हम, ताकि आसान से अच्छे से नजर आए। आगे टेबल का डिज़ाइन हमारे पास। अब formula लगाएंगे हम equal to count A, count का formula यूज़ करेंगे, ब्रैकेट स्टार्ट करेंगे और ये सेल दे देंगे। ये सेल है हमारा B2, हम करेंगे B2 colon B2, B2 से B2 तक काउंट करे तो B2 से B2 तक काउंट करेगा तो कितना आएगा यहाँ पे 1। और जब नेक्स्ट सेल में हम इस फॉर्मूले को लेके जाएंगे तो यहाँ पे करना चाहिए B2 से B3, तो B2 को हम फिक्स कर देंगे, यहाँ पे करेंगे F4, B2 fix हो गया, ये B2 से B3 count करेगा। नेक्स्ट में जाएंगे तो B2 तो फिक्स हो ही गया, वो करेगा B2 से B4। तो इस प्रकार से काउंट करता चला जाएगा। एंटर प्रेस कर लेंगे, सीरियल नंबर फिट हो गए सारे। और यदि आप ये formula यूज़ नहीं करना चाहते हैं और इसको हटाना चाहते हैं तो हटा सकते हैं, आप नॉर्मल सीरियल नंबर भी डाल सकते हैं। और नॉर्मल सीरियल नंबर डालने के बाद ये चेंज ना हो तो वो भी मैं आपको अभी VBA code के ज़रिए समझाता हूँ। तो टेबल हमारी बन के रेडी है। अब हम चलते हैं VBA code के अंदर। हमने विजुअल बेसिक की विंडो ओपन कर ली है और यदि नए आप तो मैं बता दूं आपको हम कहाँ से चलाएंगे। आपके पास यहाँ पे डेवलपर टैब मिलेगा। अगर डेवलपर टैब नहीं है तब हम इसको कैसे चालू करेंगे, उसके लिए हम फाइल में जाएंगे। फाइल के अंदर मिलेगा आपको ऑप्शन, ऑप्शन के अंदर आप चले जाएं कस्टमाइज रिबन, और कस्टमाइज रिबन में आप राइट साइड में यहाँ पे देखोगे तो आपको मिलेगा डेवलपर टैब। ठीक है, ये मैंने चेक किया हुआ है, आपके पास चेक नहीं होगा, आप इसको चेक कर ले और ओके कर लें तो आपके पास डेवलपर टैब आ जाएगी। डेवलपर टैब के अंदर आपको यहाँ मिलेगा विजुअल बेसिक। अब मैं आपको जानकारी के लिए बता दूं कि हमने एक्सेल VBA की सीरीज़ भी चालू की हुई है। अगर आप विजुअल बेसिक सीखना चाहते हैं तो हमारी प्लेलिस्ट एक्सेल VBA में जाके स्टार्टिंग से एक्सेल VBA सीख सकते हैं। तो मैंने कोडिंग लिखी हुई है, मैं डायरेक्ट उस कोडिंग को पेस्ट कर लेता हूँ। कहाँ पे पेस्ट करनी है, आपके पास जो ये डाटा है ये कौन सी सीट में है। मेरे पास यहाँ पे एक ही सीट है, सीट 3। देखो यहाँ पे सीट 3 दिखा रहा है ना, एक ही सीट है। जिस सीट में आपका डाटा है उसी के ऊपर राइट क्लिक करें और उस पर चले जाएं व्यू कोड। ठीक है, तो आपके पास यहाँ पे उसकी ब्लैंक विंडो खुल जाएगी और वहाँ पे कर दें इस कोड को पेस्ट। मैं डिस्क्रिप्शन में इसका लिंक डाल दूंगा, आप वहाँ से इसको कॉपी पेस्ट कर सकते हैं। मैं आपको ये कोड समझा भी दूंगा, समझने के लिए आपको हमारी प्लेलिस्ट पे जाना पड़ेगा एक्सेल VBA की पे, जहाँ पे हमने बिल्कुल स्टार्टिंग से बारीकी से एक्सेल कोड समझा रखा है कि किस प्रकार हम VBA coding करते हैं। यहाँ पे देखिए मैंने लिखा हुआ है set sales table active sheet dot list objects. मैंने लिया हुआ है यहाँ पे सेल्स 2022, जबकि ये नहीं है हमारे पास, कौन सी है, हमने जो टेबल का नाम दिया है वो टेबल का नाम यहाँ पे आएगा। और हमने टेबल का नाम क्या दिया, कुछ भी नहीं दिया। आप देखोगे यहाँ पे टेबल पे जाएंगे और डिज़ाइन टेबल के अंदर हमने टेबल जब डिज़ाइन करी थी तो यहाँ पे आ रहा है टेबल 3। आप यहाँ पे कोई टेबल का नाम भी दे सकते हैं। फिलहाल मैंने यहाँ पे टेबल 3 रखा हुआ है, टेबल 3 डिफ़ॉल्ट रख लेता हूँ, तो वो नाम हम यहाँ पे डाल देंगे। इसकी जगह मैं डालता हूँ टेबल 3। ये हमारी टेबल है।
हो गया नाम सही। अब दूसरे नंबर पे पूछता है सेट शॉर्ट कॉलम। जिस कॉलम को हमने शॉर्ट करना है वो कॉलम सेट करना है। वो कॉलम यहाँ पे किस नाम से है, हमने मार्क्स के नाम से कर रहे हैं, तो यहाँ पे हम कर देंगे सबसे पहले तो टेबल का नाम। तो यहाँ पे हम डालेंगे अपनी टेबल का नाम, जो हमारी टेबल का नाम था TABLE table 3, और बॉक्स ब्रैकेट के अंदर जो हमने यहाँ पे डाला है, यहाँ पे सैंपल के लिए मैंने डाला हुआ है, यहाँ पे मैं डालता हूँ नेम। जिस कॉलम से करना है, हमने मार्क्स वाले से करना है, तो यहाँ पे डालूंगा मैं मार्क्स, क्योंकि हमने इस कॉलम से सॉर्ट करना है। तो आपने जब भी कोडिंग करनी है, आपने ये कोड कॉपी पेस्ट करना है, तो यहाँ पे सिर्फ आपको यही चेंजिंग करनी पड़ेगी कि आपने जो टेबल ली है उस टेबल का नाम क्या है और कौन से कॉलम से सॉर्ट करना चाहते हैं वो कॉलम नेम, राइट। बस हो गई हमारी कोडिंग। अब हम यहाँ पे कोई भी नई एंट्री करके देखते हैं। यहाँ पे नंबर लिखने का कुछ फ़ायदा नहीं है क्योंकि मैंने यहाँ से formula हटा दिया, तो सिंपल मैं 4 नंबर लिखता हूँ और यहाँ पे नाम डालता हूँ मोहन, और मोहन के मैं नंबर कर देता हूँ 300। ठीक है, एंटर प्रेस करेंगे तो 300 नंबर जो मैंने लास्ट में डाला था कहाँ गया, इस पोजीशन पे आ गया, आ गया ना, ऑटोमेटिक शॉर्ट हो गया। फिर से हम एंट्री करते हैं, मैं 5 नंबर डालता हूँ और 5 नंबर पे लिखता हूँ मैं नरेश, और इसके नंबर मैं ये डाल देता हूँ कि हमने इन दोनों के बीच के नंबर डालता हूँ ताकि पता चल जाए कहाँ पे आ रहा है। मैं डालता हूँ 320, एंटर प्रेस करेंगे तो देखिए सही पोजीशन पे गया। या फिर हम एक नंबर और डालते हैं, मैं डालता हूँ 6 नंबर पे गोपाल, और गोपाल के नंबर मैं डालता हूँ 456, एंटर प्रेस करेंगे तो ये कहाँ पहुँच गया, टॉप में पहुँच गया। तो अब हमारा डाटा यहीं पे शॉर्ट हो रहा है। अब आप सोचेंगे टेबल नहीं बन रही है आपसे, कोई दिक्कत नहीं है, मैं टेबल हटा देता हूँ। सबसे पहले तो हमको ये कोड हटाना पड़ेगा। मैं इस कोड को रिमूव कर देता हूँ, डिलीट, और यहाँ से मैं इस टेबल को भी कर देता हूँ डिलीट। हो गई पूरी टेबल डिलीट। अब नॉर्मली हम यहाँ पे लिखते हैं serial number, name and roll number, यही था। अब मैं ये बता रहा था आपको कि सीरियल नंबर हमने ये डाल रखे हैं मैनुअली और ये चेंज ना हो, ये यहीं पे फिक्स रहे, हम formula नहीं लगा रहे, हमने मैनुअल सीरियल नंबर डाल रहे हैं। हमने क्या करना है, हमने खाली जो नाम लिखा है और जो रोल नंबर की बजाय मार्क्स करेंगे, यहाँ भी हम मैंने ये कर दिया मार्क्स। तो इस स्थिति में भी हम अपने डाटा को इसी टेबल पे किस प्रकार सॉर्ट करेंगे, फिर से मैं आपको एक कोड बताता हूँ। यहीं पे सीट 3 में जहाँ से मैंने एक कोड डिलीट कर दिया, यहीं पे मैं दूसरा कोड पेस्ट करता हूँ। इस कोड में देखिएगा मैंने एक वेरिएबल डिफाइन किया है डिम लास्ट रो के नाम से। आप कोई भी नाम डाल सकते हैं, ज़रूरी नहीं है लास्ट रो डालना हो। मैं यहाँ पे अगर शॉर्ट में डाल दूँ, मैं इधर कर देता हूँ LR, ये हो गया हमारा वेरिएबल LR के नाम से, यानी कि लास्ट रो ही हो गया ये नाम भी। और जो हमने इसको लास्ट रो को यहाँ पे डिफाइन किया है तो यहाँ अब हमने LR ही करना पड़ेगा, क्योंकि अब मैंने ये जो लास्ट रो को LR कर दिया तो जितने भी लास्ट रो हैं वो हमने LR करने पड़ेंगे। इसलिए मैं इसको अंडू कर लेता हूँ कंट्रोल Z, ताकि मेरे को ज़्यादा चेंज ना करना पड़े। आप कोई भी यहाँ पे वेरिएबल डिफाइन कर सकते हैं किसी भी नाम से, ठीक है। तो लास्ट रो को मैंने क्या किया, cells row dot count and Excel up. मैं देखिए आपको समझा रहा हूँ, जबकि मैंने ये एक्सेल VBA series के अंदर समझाया हुआ है। फिर है if not intersect, target range कौन सी होनी चाहिए हमारी। ये देखिए टारगेट रेंज हमने कौन से सेल से कौन से कॉलम से शॉर्ट करना है। मैंने यहाँ पे बी कॉलम डाला हुआ है, नेम से शॉर्ट करें। अगर हम मार्क से शॉर्ट करना चाहते हैं तो हम यहाँ पे डाल देंगे सी। तो इसको मैं काटता हूँ, यहाँ पे करता हूँ सी सी, हो गया। तो ये आएगा हमारा जिस कॉलम से आप शॉर्ट कराना चाहते हैं वो कॉलम सी से सी तक का। फिर is nothing then range, कौन सी रेंज, A1 से B। मैंने ले रखा है A1 से और B पूरी रेंज, तो ये पूरी रेंज हमारी शॉर्ट होगी, एक साथ पूरी रो पलटी करेगी। और अब मैं बताता हूँ आपको कि अगर हम चाहते हैं कि हमारा जो सीरियल नंबर है ये पलटी ना करे तो हम A को यहाँ से हटा देंगे, हम यहाँ पे कर देंगे B। तो अब कहाँ से जाएगा, B से C तक ही पलटी करना है, या आपने D E F आगे ले रखा है वो सारे पलटी करने हैं, तो वो यहाँ पे डाल दें। मैं C तक पलटी कर रहा हूँ तो मैं करूँगा C। तो कितना पलटी खाएगा ये, B1 से C। अब B1 से खाएगा तो B1 में देखो हमारी हेडर रो है, है ना, ये नहीं रुक, ये यहीं पे फिक्स होनी चाहिए। तो हम कहाँ से करेंगे इसको, B2 से करेंगे। बस ये ध्यान रखना है आप लोगों ने, बाकी कोडिंग में कुछ खास नहीं है। उसके बाद शॉर्ट की वन रेंज कहाँ से, B1 से B। तो ये भी हमारा गलत हो गया, हमने B2 से कर रखा है तो हम यहाँ भी इसको भी करेंगे B2। तो ये कौन सी रेंज है जो ये हमने ली है C वाली, तो इसको क्या करेंगे हम C2, और यहाँ भी कर देंगे हम C। Clear. And last row comma order 1 Excel ascending या डीअसेंडिंग ऑर्डर, हमने बढ़ते हुए क्रम में लेना है या घटते हुए क्रम में। तो ये मैंने किया है एक्सेल असेंडिंग, आप डीअसेंडिंग करना चाहते हैं डीअसेंडिंग कर सकते हैं। And header Excel no, header हमारा कोई चेंज नहीं होगा, उसमें काउंट नहीं होगा। इफ हमने शुरू किया था एंड if और एंड सब, छोटा सा कोड है, पहले वाले से काफ़ी छोटा है ना, ये आपको अच्छा लगा होगा। बस इतना ही कोड है। अब हम वापस चलते हैं यहाँ पे, इधर हम एंट्री करते हैं दूसरी। मैं करता हूँ श्याम, और यहाँ पे करता हूँ मैं 200 नंबर, एंटर प्रेस करेंगे। देखिए असेंडिंग ऑर्डर मैंने किया था, श्याम ऊपर चला गया, हमारा सीरियल नंबर फिक्स है। करते हैं यहाँ पे गीता 325, या करते हैं हरी 400, कुमार, कुमार के 150, सबसे ऊपर पहुंच जाएगा। एक और एंट्री करके देखते हैं, MH Mahesh मैं यहाँ पे लिखता हूँ और महेश के नंबर कर देता हूँ मैं 380। एंटर प्रेस करेंगे तो बहुत ज़्यादा नंबर हो गया 380, तो ये इस प्रकार से सॉर्ट हो गया। उम्मीद करूंगा साथियों वीडियो आपको जरूर अच्छा लगा होगा। हमें कमेंट्स में बताएं, हमारे वीडियोज़ को हमें दोस्तों में शेयर करें, हमें लाइक करें और यदि नए हैं आप हमारे चैनल पे तो हम सब्सक्राइब भी जरूर कर लें।